Hey guys, how are you all? Welcome to Study IAS. Study IAS में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं यहाँ पर Indian art and culture book cover कर रहा हूँ, जो कि NITIN SINGHANIA द्वारा लिखी गई बुक है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है from the view point of UPSC, क्योंकि यूपीएससी में इस बुक से डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं, then इसीलिए आपको ज़्यादा मैंडेटरी है इस बुक को कवर करना। तो इसीलिए मैं दीपक यादव आपके लिए इस बुक को पूरी तरह से कवर कर रहा हूँ और काफ़ी सारे लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं, काफ़ी सारे नहीं बहुत सारे लेक्चर्स अपलोड कर दिए हैं। और आपने अगर सीरीज़ देखी होगी तो सारे के सारे लेक्चर्स काफ़ी ज़्यादा डिटेल में है और जितना भी बुक में सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें प्रोवाइड करी गई हैं वो मैंने आपको यहाँ पर दे दी हैं, ठीक है। तो गाइस बिल्कुल डिटेल में है, तभी इस वजह से इतने सारे लेक्चर्स बने हैं। तो आप इसे अच्छी तरीके से एंजॉय करें और साथ ही साथ नोट्स बनाते रहें। नोट्स इसलिए बनाते रहें कि चाहे आप यहाँ पर प्रिपेयर कर रहे हो 2025 के लिए या फिर 2030 के लिए भी प्रिपेयर कर रहे होंगे तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि इतिहास कभी बदलने वाला नहीं है, ठीक है। इतिहास यही रहेगा, हिस्ट्री यही रहेगी। तो आप नोट्स बनाना चाहें तो आप नोट्स बना सकते हैं साथ ही साथ लेक्चर में। तो पहले बात कर लें, प्रीवियस लेक्चर में हमने बात करा था अपने चैप्टर नंबर 20 की, जिसमें हमने लॉ एंड कल्चर को खत्म कर दिया था। लॉ एंड कल्चर हमने पूरी तरह से निपटा दिया था चैप्टर नंबर 20 में, जो हमने प्रीवियस जो हमारा लेक्चर है उसमें ख़त्म कर दिया था, जिसमें हमने क्या क्या डिस्कस किया था, आर्टिकल 29 के बारे में, आर्टिकल 49, आर्टिकल 51, फिर उसके बाद हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर करी थी जो कि आर्टिकल 51 में आती हैं, जैसे कि हमारा इंडियन ट्रेजर ट्रोव एक्ट हुआ, उसके बाद एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट हुआ, एंटीक्विटीज़ एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट हुआ, फिर उसके बाद ancient and historical monuments archaeological sites and remains declaration of national importance act हुआ, फिर उसके बाद declaration delivery of book act हुआ, antiquities and art treasure act हुआ, पब्लिक रिकॉर्ड्स एक्ट हुआ। ये सारी चीज़ें हमने कवर करी और उसके बाद चैप्टर नंबर 20 को खत्म कर दिया था। नाउ आज हम बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 21 की, that is martial arts in India. Martial arts की बात करेंगे और इसी लेक्चर में आज हम मार्शल आर्ट्स को खत्म करने वाले हैं। तो मैं आपको बताऊंगा मार्शल आर्ट्स होता क्या है, जो हमारे अलग अलग टाइप के मार्शल आर्ट्स आए, कौन कौन से रीजन से आए, क्या क्या पर्पज़ है उनका, ठीक है। तो उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं डिटेल में। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है, if you have any queries regarding और प्रिपरेशन और Unacademy plus subscription, then you can contact with us on the various social media platforms of Study IAS. आप यहाँ पर टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, साथ ही साथ इंस्टा, फेसबुक और मेल भी कर सकते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को, या फिर Unacademy प्लस सब्सक्रिप्शन किस तरीके से लेना है तो उसके लिए आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आप यहाँ पर हमें बता सकते हैं। Now Unacademy, जैसे कि आपको पता है, इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे 3 मेगा बैचेस शुरू होने वाले हैं, कब से? ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई से, जो कि आपको प्रिपरेशन, प्रिपेयर कराएंगे UPSC CSE 2020 और 21 की। तो guys if you want to prepare for UPSC 2020 and 21 then you can go for this subscription. यहाँ पर दो हज़ार सत्ताईस जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं बैच, आप इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। तीनों ही लैंग्वेजेस में बैचेस अवेलेबल हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपको क्या करना है मैं बताता हूँ। अगर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो उसके लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है study ias, ठीक है। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं 24 महीने का, यानी कि 2 साल का या फिर 1 साल का, ये आपके ऊपर है बिल्कुल। तो लेकिन आपको अगर क्या करते हैं, आप ये कोड इस्तेमाल करोगे सब्सक्रिप्शन लेते वक्त, study ias कोड यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लोगे तो यहाँ पे कोड डालोगे आप study ias, तो आपको 10% एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा, ठीक है।
टेन परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ सबको चाहिए होता है डिस्काउंट, तो आप भी यहाँ पर इसका फ़ायदा पूरी पूरी तरह से उठा सकते हैं study ias कोड को इस्तेमाल करने के बाद। और साथ ही साथ यहाँ पे टी ट्वेंटी यहाँ पर जो है daily current affairs series, test series चल रही है। रोज़ सुबह आपको डेली प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, शाम को, सॉरी साढ़े सात पी एम, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए एनरोल कर सकते हैं बिल्कुल फ्री, तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाकर आप इसके लिए एनरोल कर सकते हैं। चलते हैं अब अपने लेक्चर के ऊपर, क्या हमें डिस्कस करना है आज। तो आज हम बात करने वाले हैं मार्शल आर्ट्स की, जिसमें हम काफ़ी सारे मार्शल आर्ट्स के बारे में कवर करेंगे, जैसे कि हमारा हुआ कलरी पयतु, उसके बाद सिलंबम, उसके बाद हमारा थंगता, चेबी गटका, परिखंडा, थोड़ा, इन सबको मैं बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाने वाला हूँ आज। तो पहले हम बात करते हैं, एक इंट्रो इंट्रो देखते हैं कि मार्शल आर्ट्स यार होता क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे इंट्रो देखते हैं सबसे पहले, जैसे कि हम हर चैप्टर में देखते हैं इंडिया में जो भी हमारा अलग अलग कल्चर है, देखे होंगे अब अलग अलग टाइप के कल्चर्स हैं हमारे, सब अलग अलग कम्युनिटीज़ का अलग अलग कल्चर्स हैं। तो यहाँ पर अलग अलग wide variety of martial arts भी हैं। जैसे हमारे कल्चर हैं, जैसे हमारी हर चीज़ अलग अलग है कम्युनिटीज़ की, वैसे मार्शल आर्ट्स भी काफ़ी अलग अलग हैं, जो कि डेवलप हुए सिंस एंशिएंट टाइम से यहाँ पर चल रहे हैं। और पहले ये वॉर वॉर के लिए इस्तेमाल करे जाते थे, फिर आर्ट फॉर्म्स के लिए। अब यहाँ पे आज के टाइम पे ये एक जो हमारा रिचुअल का पार्ट बन चुका है, यानी कि हमारे संस्कृति से रिलेटेड हो चुका है, इस वजह से यहाँ पर ये खेला जाता है, डिमॉन्स्ट्रेशन करी जाती है। और साथ ही साथ यहाँ पे फिजिकल फिटनेस के लिए भी करा जाता है कि हम लोग फिट फिट रहें। साथ ही साथ सेल्फ डिफेंस के लिए भी मार्शल आर्ट्स को यूज़ करा जाता है, यानी खुद को कैसे बचा सकते हैं। नाउ MARTIAL ART का पूरा पूरा मतलब क्या है? Art associated with waging of war. उसके बाद यहाँ पे नंबर ऑफ मार्शल आर्ट्स जो कि कंट्री में है वो क्लोजली रिलेटेड डांस, योगा और परफॉर्मिंग आर्ट्स है। यानी ज़्यादातर जो मार्शल आर्ट्स कौन से होते हैं, डांस, योगा और ये सारी चीज़ें जो हमारे परफॉर्मेंस वगैरह होती है उन सारी चीज़ों से रिलेटेड होते हैं। उसके बाद कुछ आर्ट फॉर्म्स हैं यहाँ पे बैन कर दी गई थी ब्रिटिश रूल के टाइम पे, जब ब्रिटिश का यहाँ पर राज चल रहा था तो हमारे कुछ मार्शल आर्ट्स को जो है बैन कर दिया गया। वो कौन कौन से मार्शल आर्ट्स थे? कलरी पयत्तु और सिलंबन थे। लेकिन उसके बाद यहाँ पर इसको वापस लाया गया। कब लाया गया? आज़ादी के बाद, पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद वापस इसको लिया है। कुछ पॉपुलर और prevalent types of martial arts की बात करेंगे इंडिया में, जो कि डिस्कस करी गई हैं आगे। उससे पहले हम कुछ और बात करेंगे मार्शल आर्ट्स की। यहाँ पर ये कोडिफाइड सिस्टम है और ट्रेडिशन है ताकि हम कॉम्बैट कर सकें, ठीक है। कॉम्बैट करने का, लड़ने का तरीका है एक, जाकि हम सेल्फ डिफेंस कर सकें मिलिट्री के लिए, साथ ही साथ लॉ इन्फोर्समेंट के लिए यहाँ पर ये मार्शल आर्ट्स वगैरह होता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताऊँ मार्शल आर्ट्स कैसे खेला जाता है, ये सब खेला क्या जाता है। यहाँ पर सिस्टम है ऐसा यहाँ पे मार्शल आर्ट्स में जो कि यूज़ करा जाता है कभी अपने सेल्फ डिफेंस के लिए, कि खुद को बचाने के लिए। एक यानी कि आज के टाइम पे क्या बन चुका है, एक पार्ट बन चुका है हमारे जो कल्चर्स हैं उनकी, हमारे कम्युनिटी की कल्चर्स का पार्ट बन चुका है। कोई कोई हमारे कल्चर्स है जैसे कि मणिपुर के हो गए, ये सारी जगह कर, तो उन लोगों की संस्कृति से रिलेटेड उन लोगों के यहाँ पर क्या, यहाँ पर आप क्या कह सकते हो, उनकी संस्कृति से उनका रिचुअल पार्ट बन चुका है, इस वजह से यहाँ पे इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। तो चलो मैं आपको कुछ दिखाता हूँ।
तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से मार्शल आर्ट्स वगैरह होता है और ये हमारे कल्चर से काफ़ी ज़्यादा रिलेटेड है इस समय के टाइम पर। और अभी तो अभी यहाँ पर देखोगे ये बिना किसी चीज़ से हो रहा है, बिना किसी वेपन्स के हो रहा है, लेकिन अभी होता क्या है, काफ़ी सारे वेपन्स वगैरह यूज़ कराए जाते थे पहले, तलवार वगैरह, शील्ड वगैरह, उन सब तरह उन सारी चीज़ों से इस्तेमाल करके यहाँ पर मार्शल आर्ट्स वगैरह खेला जाता था। और जितना भी आप देखोगे, जितने भी हमारे मार्शल आर्ट्स है उसमें तलवार का यूज़ काफ़ी है, तलवार का यूज़ ज़्यादातर होता था, तलवार और शील्ड का। तो चलते हैं अपने वापस अपने लेक्चर के ऊपर। नाउ अब फर्स्ट मार्शल आर्ट की बात करते हैं। सबसे पहले आता है हमारा कलरी पयतु। कलरी पयतु की बात करेंगे, ये भी एक मार्शल आर्ट है जिसमें क्या क्या होता है अभी हम बात करने वाले हैं। एक one of the oldest martial arts है इंडिया का। उसके बाद यहाँ पे ये क्या होता है, प्रैक्टिस करी जाती है, जो हमारे इंडिया में सदर्न पार्ट है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ये प्रैक्टिस करा जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे ओरिजिनेट कहाँ हुआ था, केरला में ओरिजिनेट हुआ था फोर्टीन सेंचुरी एडी में, ठीक है। उसके बाद कलारी का मतलब क्या है, एक मलयालम वर्ड है जो कि रेफर करता है एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ स्कूल हो गया या जिम्नेजियम हो गया, जिम हो गया, ट्रेनिंग हॉल हो गया। हमारे कलरी का नाम क्या है, कलरी का मतलब है कोई स्कूल, जिम हो गया और ट्रेनिंग हॉल हो गया जहाँ पे मार्शल आर्ट्स वगैरह प्रैक्टिस करी जाती है। अकॉर्डिंग टू लेजेंड्स के देखें, जो हमारे सेज एक परशुराम थे, इन्होंने टेम्पल को बिल्ड करा, टेम्पल बनाया, साथ ही साथ इंट्रोड्यूस करा मार्शल आर्ट को और यहाँ पर ये स्टार्ट कर दिया कलरी पयतु। उसके बाद ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट की फुटवर्क है, यहाँ पे पैरों का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा करा जाता है और यहाँ पे जो है किक्स वगैरह होती हैं, जैसे कि लात से खेला जाता है, किक वगैरह होती है, स्ट्राइक्स होते हैं, वेपन का इस्तेमाल करा जाता है, वेपन यानी कि तलवार और जो शील्ड होती है ना बचाने के लिए, जो गोल सी होती है, शील्ड होती है, उसका इस्तेमाल करा जाता है। उसके बाद यहाँ पे ये पॉपुलैरिटी है काफ़ी ज़्यादा कंट्री में यहाँ पे पॉपुलर हो गया, इसकी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी देखी गई। और यहाँ पर आप देखोगे जो हमारी इंडियन मूवीज़ हैं उसमें भी यहाँ पर इसका जो है मेंशन हुआ ये हमारा मार्शल आर्ट, जो कि अशोका और द मिथ मूवी थी वहाँ पर ये मेंशन करा गया। और साथ ही साथ यहाँ पे विमेन भी इससे प्रैक्टिस करती हैं इस आर्ट को। नाउ अभी और बातें हैं जिसमें कुछ यहाँ पे नंबर ऑफ टेक्निक्स और एस्पेक्ट्स हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे उजिचिल, नाम अजीब अजीब है, इंपॉर्टेंट नहीं है बट आपको एक आइडिया रहना चाहिए। उजिचिल यहाँ पे मैसेज विद गिंगली ऑयल, उसके बाद फाइटिंग विद ओटा, मतलब कि ओटा क्या है हमारा एस शेप्ड स्टिक है, एस शेप्ड की लकड़ी होती है इस टाइप में, इससे खेला जाता है, इससे लड़ा जाता है, ठीक है। फिर मया पयत्तु और बॉडी एक्सरसाइजेस होती हैं, उसमें यहाँ पे पोलियंकम और स्वार्ड फाइट, यहाँ पे जैसे तलवार से यहाँ पे लड़ाई वगैरह होती है, तलवार से भी करी जाती है, ठीक है। शील्ड वगैरह होती है, तो यहाँ पे इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको जो बताना है मेन कॉन्टेक्स्ट है, कहाँ से ओरिजिन हुआ और क्या काम था, कब ओरिजिन हुआ और इसका मतलब क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व थी इसके अंदर। नाउ नेक्स्ट है हमारा सिलंबन। सिलंबन मार्शल आर्ट की बात करें, ये स्टाफ फेंसिंग टाइप का है हमारा, जो तलवार से लड़ाई करना होता है ना, वो है हमारी। और यहाँ पे एक मॉडर्न और साइंटिफिक मार्शल आर्ट है तमिलनाडु का। साथ ही साथ जो ये किंग्स हैं रूल करते थे तमिलनाडु में, उन्होंने यहाँ पर इंक्लूड इसमें कौन कौन से किंग्स हो गए, पांड्या, चोला, चेरा, ये सारे हो गए। इन्होंने प्रमोट करा इस सिलंबन को, यहाँ पर ये सिलंबन मार्शल आर्ट को इसको प्रमोट करा इन सारों ने, इन सारे जो हमारे जिनका रूलर का जब शासन चल रहा था तो इन सब लोगों ने मिलकर इसको प्रमोट किया। जो रेफरेंस है, जो sale of Silambam staves, pearls, swords and armours, यानी कि हमारी स्टेव्स क्या हो गई, स्टेप्स आपको पता होगा, लाठी का इस्तेमाल करा जाता था या फिर यहाँ पर तलवार का, इन सारी चीज़ों का, ये सारी चीज़ें मेंशन है एक शिलापद्दीकरम। शिलापद्दीकरम के बारे में मैंने आपको अपने चैप्टर नंबर टू में यानी या चैप्टर नंबर टू या वन में मैंने बताया था, ठीक है। एक बुक है तो जिसमें यहाँ पर ये सारी चीज़ें मेंशन है। उसके बाद जो ये आर्ट है ये बिलीव करती है जो कि ट्रैवल हुआ, ये जो यहाँ पे आर्ट था ये हमारा सिलंबन, ये ट्रैवल हुआ मलेशिया, जहाँ से ये ओरिजिन हुआ था। ओरिजिन होने के बाद यहाँ पर ये मलेशिया गया, जहाँ पर ये फेमस स्पोर्ट बना। फिर उसके बाद यहाँ पे जो लॉन्ग स्टाफ यहाँ पे यूज़ करा जाता है, साथ ही साथ मॉक फाइटिंग सेल्फ डिफेंस का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि ऐसी मजाक मजाक में इसे खेला जाता है या फिर सेल्फ डिफेंस के लिए यहाँ पर खेला जाता है। और ये one of the highly organised popular games है स्टेट का, और since first century AD, first century AD से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फेमस है। उसके बाद अगर हम बात करें from a pure defence art, जो सिलम, सिलम्बम है ये ट्रांसफॉर्म हुआ इनटू कॉम्बैट एक्सरसाइज। सिलम्बम जो है कॉम्बैट एक्सरसाइज में ट्रांसफर कर दिया, यानी लड़ाई के लिए इस्तेमाल करा गया। फिर उसके बाद यहाँ पर four different types kinds of staves हैं। यहाँ पर लकड़ियाँ जो लाठी हैं वो चार टाइप्स की हैं। फर्स्ट हमारी है जिसे हम टॉर्च सिलम्बम कहते हैं। सेकंड मैंने आपको बताई नहीं है, बट यहाँ पे इसमें मेंशन नहीं है, मिसप्रिंट हो गई है, मैं आपको बता देता हूँ। सेकंड है हमारी produces a sonorous swishing sound, एक अच्छी सी साउंड उसमें से निकलती है। उसके बाद यहाँ पर नाउ थर्ड हमारी कौन सी एक नॉन इलास्टिक स्टाफ है। और फोर्थ यहाँ पर मेंशन है कि हमारा एक पावरफुल स्टाफ, यानी एक छोटी सी हमारी स्टिक है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, उसकी ये, ये सारी इस्तेमाल होती हैं। उसके बाद एज फार एज जो ड्रेस होता है, ड्रेस कैसा होता है, प्रेयर्स होती हैं लंगोट के साथ, लंगोट होते हैं डिफरेंट कलर्स के, टर्बन्स होते हैं, पगड़ी होती है, सीवलेस वेस्ट होते हैं, ठीक है, बनियान वगैरह टाइप की होती है। उसके बाद कैनवस शूज़ होता है, चेस्ट के ऊपर यहाँ पे गार्ड पहनाया जाता है, चेस्ट गार्ड होता है। और विकरवर्ड शील्ड्स का इस्तेमाल करा जाता है। विकरवर्ड शील्ड्स यानी सींकों या डाली से जो बनी हुई होती हैं उनका इस्तेमाल करा जाता है। और यहाँ पे डिफरेंट काइंड्स ऑफ टेक्निक्स इस्तेमाल करी जाती हैं जो कि यूज़ करी गई हैं सिलंबन में, जैसे कि हमारा स्विफ्ट मूवमेंट, बहुत प्यार से यहाँ पे मूवमेंट दिखाते हैं अपने फुट से, पैरों से। उसके बाद दोनों हाथों का इस्तेमाल करा जाता है, यानी कि बील्ड को इस्तेमाल करा जाता है, यानी कि अभी आप यहाँ पर दोनों हाथों का इस्तेमाल करोगे, एक से तलवार चलाओगे, एक से यहाँ पर आप शील्ड से बचोगे, ठीक है। दोनों हाथों का काफ़ी तरीके, अच्छी तरीके से इस्तेमाल किया जाता था। नाउ नेक्स्ट हमारा MARTIAL ART है थंग ता एंड सरित सारक। अब यहाँ पे इसके बारे में बात करें, ये क्रिएट करा गया मितेई पीपल के द्वारा, जो कि मणिपुर के लोग हैं इनके द्वारा। और यहाँ पे ये एक आर्म्ड MARTIAL ART है, यहाँ पे एक आर्म्ड आर्म्स का इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसका मेंशन जो हुआ था ये कहाँ पे लीथल कॉम्बैट फॉर्म्स में, और जो सरित सारक है अदर हैंड यहाँ पर ये अनआर्म्ड आर्ट भी है, आर्म्ड आर्ट भी है, जहाँ पे हैंड टू हैंड कॉम्बैट भी करा जाता है, साथ ही साथ यहाँ पे जो तलवार और शील्ड से भी लड़ाई करी जाती है, ठीक है, हाथ से भी लड़ाई होती है और तलवार से भी। उसके बाद जो हिस्ट्री ट्रेस करी गई है इसकी सेवनटीन सेंचुरी से, यानी सेवनटीन सेंचुरी से इसे देखते हुए आ रहे हैं, जब यहाँ पर ये यूज़ करा जाता था सक्सेसफुली मणिपुर किंग्स के द्वारा। मणिपुर किंग्स इस, हमारे इस टेक्निक को इस्तेमाल करते थे जो ब्रिटिश, अ, हमारे रूलर्स थे उनसे लड़ने के लिए। और ये कैप्चर ऑफ दिस रीजन जो ये ब्रिटिश ने क्या करा था, यहाँ पे बैन कर दिया था हमारे थंगता सरित सारक को, इसे बैन कर दिया था। लेकिन बाद में जब इंडिपेंडेंस हुआ, देश आज़ाद हुआ, तो उसके बाद यहाँ पर इसे वापस ले आए। नाउ अब थंगता का मतलब है स्वार्ड, तलवार। थंग, थंगता, थंग का मतलब है तलवार, ता का मतलब है स्पीयर। अब यहाँ पर स्पीयर क्या हो गया, स्पीयर स्पीयर हो गया हमारा भाला, है ना, भाला टाइप। उसके बाद इनका इस्तेमाल करा जाता था। दो एलिमेंट्स थे ये थंगता हमारे MARTIAL ART के। नाउ अब जो दो कंपोनेंट्स थे इसके वो कौन कौन से थे? यहाँ पर ह्यूआन लैंगलोन, यहाँ पे जो पॉपुलर और एंशिएंट MARTIAL ART था जो कि इस्तेमाल करता था, वेपन्स वगैरह का इस्तेमाल करा जाता था, जैसे कि यहाँ पे कुल्हाड़ी का इस्तेमाल और साथ ही साथ शील्ड का इस्तेमाल भी किया जाता था। और यहाँ पे तीन तरीके से इसको खेला जाता था। वो कैसे? फर्स्ट जो है, एक तो ये बिल्कुल धार्मिक था, यानी कि धर्म से संबंधित था, ठीक है। दूसरा यहाँ पर एक पर मेस्मराइजिंग परफॉर्मेंस दिखाने के लिए, मेस्मराइज यानी एक सम्मोहित, सम्मोहित करने वाली परफॉर्मेंस दिखाने के लिए प्ले करा जाता था। उसका थर्ड यहाँ पर ये फाइटिंग, लड़ने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। नाउ नेक्स्ट MARTIAL ART है हमारा चेबी गडगा। One of the most ancient martial arts है मणिपुर का। जो चेबी गडगा है, इसमें फाइटिंग होती है, तलवार का इस्तेमाल होता है, शील्ड का इस्तेमाल होता है। जैसे मैंने आपको लेक्चर के पहले ही बता दिया था, ज़्यादातर हमारे MARTIAL ARTS में तलवार और शील्ड का इस्तेमाल हुआ है। अब यहाँ पर ये मॉडिफाई कर दिया गया है, उसमें स्टिक यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टिक के साथ साथ एक सॉफ्ट लेदर का हमारा जो शील्ड होती है जिससे हम प्रोटेक्ट करेंगे, उससे सॉफ्ट लेदर की बनाई गई है मॉडिफाई करने के बाद। अभी जो कंटेस्ट है ये आया यहाँ पर किसे कैसे खेलते हैं, जो सात मीटर का डायमीटर बनाया जाता है, ठीक है, सेवन मीटर का सर्किल बनाया जाता है। उसमें यहाँ पे सर्किल में दो लाइन होती हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सर्किल में दो लाइन होने के बाद जो, जो चेबी स्टिक होती है between two to two point five feet in length, यहाँ जो तल, डंडी होती है, स्टिक होती है, वो इतनी यहाँ पर लंबी होती है, उसकी लेंथ इतनी होती है, ठीक है, two to two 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 point five feet. उसका जो घेरा होता है हमारा वो one one metre in diameter का घेरा नहीं होता, ये हमारा शील्ड होता है, ठीक है। जो स्टिक होती है, स्टिक यानी कि आप तलवार साइड समझ लो, स्टिक तो तल, स्टिक तो लकड़ी ही रहेगी, ठीक है। वो कितनी होती है, 2.5 फीट की। उसका जो हमारा शील्ड होता है वो वन मीटर डायमीटर का होता है। उसके बाद जो हमारा घेरा होता है वो सेवन मीटर डायमीटर का होता है, इसके अंदर लोग घेरे में खेलते हैं। उसके बाद जो भी विक्ट्री यहाँ पर बताई गई है, victory in this contest to be achieved according to points earned during a duel. जो जीत है वो यहाँ पर जो युद्ध करते हैं ये लोग, मतलब जो लड़ते हैं आपस में, इसको देखते हुए यहाँ पर जीत हासिल उसकी स्किल्स के ऊपर के देखी जाते हैं, यहाँ पे कितनी, कितनी स्किल्स है उसके अंदर, कितनी अच्छी तरीके से उसने गेम को खेला है। नाउ उसके बाद आता है हमारा परिखंदा। अब यहाँ पे परिखंदा में क्या होता है, ये क्रिएट करा गया राजपूत के द्वारा, एक फॉर्म है MARTIAL ART की, बिहार से ही बिलोंग करती है। ये इन्वॉल्व करता है, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, तलवार का और शील्ड का इस्तेमाल इसमें भी होता है। अभी तक ये बिहार में खेला जाता है और स्टेप्स और टेक्निक्स इसके काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करे जाते हैं। छाऊ डांस हमने डांस में कवर किया था, छाऊ डांस, उसमें भी यहाँ पर इसके स्टेप्स वगैरह इस्तेमाल किए जाते हैं। और इनफैक्ट जो ये MARTIAL ART फॉर्म है, ये बेसिस है एक छाऊ डांस का, जिसमें हम लोगों ने यहाँ पे एलिमेंट्स वगैरह एब्जॉर्ब हो जाते हैं। जो नेम है MARTIAL ART का, इसमें दो टाइप के वर्ड्स जो हैं अलग-अलग चीज़ों को दर्शाते हैं। जैसा हमारा परी, यानी कि ये वाला परी हो गया, परी का मतलब क्या है हमारा, अ, जिसका मतलब है शील्ड, ठीक है। उसके बाद खंदा का मतलब स्वाड, यानी तलवार और शील्ड का यहाँ पर इस्तेमाल करा जाता था इसको आर्ट को प्ले करने के लिए। नाउ नेक्स्ट वन इज़ थोड़ा। अब थोड़ा की बात करते हैं, ये ओरिजिनेट हुआ हिमाचल प्रदेश में। थोड़ा ये मिक्सचर है MARTIAL ART के साथ साथ यहाँ पे स्पोर्ट और कल्चर का एक मिक्सचर है। और यहाँ पर ये बैसाखी के टाइम पर जो है प्ले करा जाता है, यानी कि थर्टीन और फोर्टीन अप्रैल के टाइम पर हर साल। उसके बाद ये जो नंबर ऑफ कम्युनिटी प्रेयर्स यहाँ पर क्या करते हैं, ये लोग इन्वोक करते हैं, यानी कि जो ये सब प्ले करते हैं ताकि उन्हें जो है ब्लेसिंग्स मिलें, भगवान की ब्लेसिंग मिले माशू और दुर्गा जी की। उसके बाद जो हमारे प्रिंसिपल डिटीज़ हैं, जो गेम है ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है अलग अलग पार्ट्स में, स्टेट में, ठीक है, जैसे कि हमारा नरकंडा ब्लॉक हो गया। उसके बाद यहाँ पर ये सब जगह पर काफ़ी ज़्यादा ये पॉपुलर है हमारा। और जो MARTIAL ART है ये रिलाइज़ करता है प्लेयर की स्किल के ऊपर, यानी कि प्लेयर की आर्चरी कितनी अच्छी है। आर्चरी यानी कि धनुष बाणी, यानी कि धनुष बाणी वहाँ पे वो एरो जो होता है ना तीर कमांड से, उसकी कितनी अच्छी वो निशाना वगैरह लगा लेता है, ये चीज़ देखी जाती है। और थोड़ा जो है डेट करा जाता है बैक टू महाराष्ट्र। जो टाइम्स है यहाँ पर क्या होता है, बोज एंड एरोज का भी इस्तेमाल करा जाता था एपिक बैटल में बहुत पहले, ठीक है। और जो यहाँ पर किस बैटल का नाम लिया है कुल्लू और मनाली के यहाँ पे, उस समय क्या होता था, बोज और एरोज यानी तीर और कमान का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करा जाता था। हेंस फिर इसका जेनेसिस जो मिला है वो कुल्लू से मिला है। यहाँ पर इसका जो नेम है वो कहाँ से आया है, इसका मतलब है wooden piece attach to the head of an arrow to minimise its lethal potential, यानी कि एक वुडन, एक छोटा सा टुकड़ा लकड़ी का जो एरो होता है हमारा, ऐसे नुकीला सा होता है, एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा यहाँ पे आगे लगा दिया जाए ताकि ये कोई ज़्यादा हानिकारक नुकसान ना पहुँचा पाए। उसके बाद जो इक्विपमेंट है वो रिक्वायर होती हैं इस गेम में, वो कौन कौन सी होती है, हमारी वुडन एक लकड़ी की आ, हमारी बो की ज़रूरत होती है तो यहाँ पर, जैसे कि हमारा धनुष, और उसके बाद यहाँ पे लकड़ी की एरो बाण की ज़रूरत होती है। उसके बाद यहाँ पे प्रिपेयर करा जाता है एक ट्रेडिशनल स्किल्ड आर्टिजन्स के द्वारा। जो बो होता है यहाँ पर 1.5 से लेकर 2.5 मीटर का यहाँ पर बड़ा होता है। उसके बाद यहाँ पे डिपेंड करता है आर्चर के हाइट पर, ठीक है, जो हमारा चलाने वाला है वो तीर कमान, उसकी हाइट के ऊपर डिपेंड करता है, उसके अकॉर्डिंग इसे डिज़ाइन करा जाता है। जो एरोज हैं वो प्रोपोर्शन टू दी बो यहाँ पे देखी जाती है। उसके बाद यहाँ पर जो गेम है एरोज वगैरह का जैसे हमने पढ़ा, उसके बाद यहाँ पे जो गेम है ये प्ले करा जाता है मार्केट कोड में, ताकि इंश्योर करा जाए जो भी डिसिप्लिन है उसको इंश्योर करा जाए। दो टीम्स होती हैं इसमें, दो टीम, एक होती है पशीज, एक होती है साथीज, जो कि बिलीव करती है यहाँ पे एक पंडवाज और कौरवाज के डिसेंडेंट्स हैं। उसके बाद जो आर्कर है, आर्चर है, आर्चर का एम क्या होता है कि लेग पर मारे, और यहाँ पर leg before the knee as there are negative points are striking another parts of the body. मतलब क्या है कि अब यहाँ पर ये आर्चर है, ठीक है, ये यहाँ पर धनुष का इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है। अबे यार धनुष ही उल्टा बना दिया मैंने, एक सेकंड गाइस, बस देखते रहो, अभी समझ में आने वाला है। मान लो ये क्या कर रहा है, अबे बन जा, ठीक है। अब मान लो ये हमारा धनुष का इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है, बन गया। अब यहाँ पर ये पर्सन है, इसको मारेगा ये, लेकिन इसको नी जो इसकी है, नी से ऊपर यानी इसके इतने हिस्से में नहीं लगना चाहिए, और सिर्फ नी से नीचे नीचे यहाँ पर इसको मार सकता है। अगर नी से ऊपर लगेगा तो फिर वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, नेगेटिव पॉइंट्स में काउंट होगा। ऐसे खेला जाता था।
नाउ गटका पे आते हैं। अब ये गटका क्या है? एक weapon based martial art form है जो कि परफॉर्म करी जाती है सिख्स ऑफ पंजाब के जो सिख हैं हमारे उनके द्वारा। जो नेम है गटका ये रेफर करता है एक one of the those who freedom belongs to grace. और उसके बाद जो ये यहाँ पर क्या है, और कुछ और लोग भी ऐसा कहते हैं जो वर्ड गतका है ये आया है संस्कृत वर्ड गदा से, ठीक है। गधा मत समझना, गदा, गदा जैसा होता है ना, गदा ऐसा हनुमान जी वाला, वैसे गदा से आया है, जिसका मतलब है गदा, बिल्कुल सीधा सीधा मतलब है। और मेस क्या है, मेस का मतलब गदा ही है, ठीक है। गतका के फीचर्स क्या है यहाँ पे, स्किलफुल यूज ऑफ वेपन्स होता है, जैसे कि यहाँ पे स्टिक का इस्तेमाल होता है, किरपन, तलवार का, कटार का भी इस्तेमाल करा जाता है। जो अटैक होता है, डिफेंस होता है इस आर्ट फॉर्म में, ये डिटरमाइन करा जाता है अलग अलग पोजीशन ऑफ हैंड्स और फीट में, यानी कि अलग अलग पोजीशन में इसके जो है खेलते हैं। जो ये डिस्प्ले करता है number of celebration in the state of including fairs, मेला वगैरह लगता है तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्ले वगैरह ये करा जाता है। नाउ नेक्स्ट है हमारा अभी मर्दानी, मर्दानी खेल। मर्दानी खेल आप नाम से समझ गए होंगे, मर्द के द्वारा खेला जाता होगा। ये एक traditional Maharashtra armed martial art है जो कि प्रैक्टिस करा जाता था काफ़ी ज़्यादा कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट में। जो मर्दानी खेल है ये फोकस करता है primary on skills of a weaponry, यानी कि जो हमारा वेपन को इस्तेमाल करने वाला है, जो हमारे शस्त्र को इस्तेमाल करने वाला इंसान है, उसकी कितनी ज़्यादा अच्छी स्किल्स हैं, इस चीज़ को देखता था। स्पेशली उसका जो तलवार चलाने का तरीका है वो कैसा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें देखी जाती थी। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे ये अपने use of tech unique Indian पता स्वार्ड और विता कोडेड लेंस के द्वारा यहाँ पे जाना जाता है। यानी कि आप इसमें भी देख लोगे, मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में बताया था, जितने भी ज़्यादातर मार्शल आर्ट्स है उसमें हमारा तलवार और शील्ड का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है। अब आता है हमारा लास्ट, लास्ट नहीं है अभी तो काफ़ी सारे हैं, लाठी। लाठी को कवर करते हैं। Ancient time, ancient armed martial art है, फॉर्म है कंट्री की हमारी। जो लाठी है डिनोट करती है one of the world's oldest weapon. लाठी को यहाँ पर क्या कही जाती है, एक सबसे पुराना वेपन है, डंडे का इस्तेमाल करते हैं सब लोग, ठीक है। लाठी का मतलब एक स्टिक, ठीक है। और यहाँ पे सिक्स टू एट फीट की यहाँ पे लेंथ होती है और कभी-कभी यहाँ पे मेटल की टिप होती है, यानी कि उसकी जो टिप होती है, आप देखते होंगे स्टिक होती है, उसकी टिप यहाँ पे मेटल की बना दी जाती है। उसके बाद इंडियन पुलिस जो है उसको इस्तेमाल करते हैं लाठी इसको, ताकि जो क्राउड वगैरह उसको कंट्रोल कर सके। उसके बाद, अ, जो हमारा भीड़ वगैरह उसको कंट्रोल करने के लिए जो पुलिस वगैरह वो काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करती है। मेजरली प्रैक्टिस करी जाती है पंजाब और बंगाल में। और यहाँ पे अभी भी एक one of the popular, uh, sport है ये हमारा पंजाब और, अ, हमारे पंजाब और हमने क्या बताया था, पंजाब और बंगाल में, ठीक है, एक मेन स्पोर्ट है जो खेला जाता है। नाउ आता है हमारा इनबॉर्न रेसलिंग। अब इनबॉर्न रेसलिंग क्या होती है, ये एक नेटिव MARTIAL ART फॉर्म है मिजोरम की। ये जो रेसलिंग है ये बिलीव करती है, इसका जो जेनेसिस है वो यहाँ पर देखा गया है seven, one seven five zero, सत्रह सौ पचास ए डी के टाइम पे इन दुंगतलांग विलेज। यहाँ पे ये जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स हैं इसके अंदर, साथ ही साथ यहाँ पे प्रोहिबिट करता है stepping out of the circle, kicking and kneeing and bending. यानी कि अब इसका मतलब क्या है, अब ये सर्कल है, सर्कल के अंदर खेलते हैं सब लोग, तो सर्कल के अंदर से अगर बाहर निकल गए तो निगेटिव पॉइंट, ठीक है। लात मार, लात भी नहीं मार सकते और अपने बैंड जो नी है, ठीक है, घुटने टाए यहाँ पर, वो उसे बैंड भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा टिपिकल गेम हो जा, हो, हो जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो वे है इसे जीतने का, वो क्या है कि दूसरे का टांग पकड़ के उठानी है। दूसरे की अगर टांग पकड़ के उठाओगे, जैसा हमने अभी अभी देखा होगा, आप थोड़ी देर वीडियो प्ले हुई थी एक छोटी सी, दूसरे की टांग पकड़ के उठाओगे और अपने जो रूल्स हैं उसको फॉलो करते हैं। जो रूल्स क्या क्या हैं, सर्कल से बाहर नहीं निकलना है, लात नहीं मारनी है, ठीक है, तो यहाँ पे वो जीतेगा। उसके बाद यहाँ पे ये कैचिंग ऑफ द बेल्ट भी है इसके अंदर रोल, यानी कि जो हमारा दूसरा पर्सन जो रेसलर है बेल्ट पहना हुआ होता है उसको पकड़ना। साथ ही साथ जो ये आर्ट फॉर्म है ये रिगार्ड करी जाती है एक स्पोर्ट की तरह। जब यहाँ पर जो मिजोरम के लोग हैं वो बुर्मा और बुर्मा से लेकर लुशाई हिल्स तक पहुँचे, तब यहाँ पर जो है इसको लाया गया। इनबॉर्न रेसलिंग को काफ़ी ज़्यादा प्ले करा जाता है। नाउ कुत्तू वरिसाई के बारे में बात करें, जो ये फर्स्ट मेंशन करा गया था संगम लिटरेचर में। उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट और सेकेंड सेंचुरी बीसी में कुत्तू वारसाई यहाँ पे ट्रांसलेट करता है एक एम्प्टी हैंड कॉम्बैट, यानी कि खाली हाथ रहेगा इंसान, इसके पास कोई ना तलवार है ना शील्ड है, खाली हाथ कुश्ती करेगा। इसका मतलब मेनली मतलब ये प्रैक्टिस करी जाती है तमिलनाडु में। ऑल्दो यहाँ पे एक क्वाइट पॉपुलर मेथड जो कि north eastern parts of Sri Lanka और मलेशिया में भी यहाँ पे परफॉर्म करा जाता है। एक अनआर्म्ड द्रविडियन MARTIAL ART है जो कि यूज़ करा जाता है, एडवांस एथलेटिज्म का इस्तेमाल करती है, यानी कि यहाँ पर क्या होता है, हाथ में कोई भी सामान नहीं होता, कोई भी औजार नहीं होता, ना तलवार है ना शील्ड है, अपने हाथ से लड़ाई करेंगे, कुश्ती लड़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर किसमें है कितना दम। नाउ लास्ट MARTIAL ART है हमारा मुष्टि युद्ध। अब मुष्टि युद्ध ये हमारा लास्ट है आज का जिसे हम कवर करेंगे। ये ओरिजिनेट हुआ one of the oldest city country Varanasi में, वाराणसी में ये ओरिजिनेट हुआ है। और ये एक अनआर्म्ड मार्शल, अनआर्म्ड यानी कि इसमें भी कोई हमारा कोई तलवार नहीं होगी, कोई भी यहाँ पे आर्म्स नहीं होगा, ठीक है, कोई भी हमारा शस्त्र नहीं होगा। तो ये अनआर्म्ड MARTIAL ART फॉर्म है जो कि रिजेंबल है, यानी कि बॉक्सिंग वगैरह करी जाती है इसके अंदर। इसमें टेक्निक्स इस्तेमाल करी जाती है, किक किक होती है, लात मारी जाती है, पंच होते हैं, नी एल्बो स्ट्राइक्स अपनी कोनी से भी मार सकते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। यानी कि इसमें बस खाली शास्त्रों का क्या होता है, हम लोग इसका औजारों का इस्तेमाल नहीं कर सकते। नाउ ऑल्दो यहाँ पे काफ़ी कम तरीके से दिखाई देती है अभी हमारा मुष्टि युद्ध, ये क्वाइट पॉपुलर था, क्वाइट पॉपुलर आर्ट थी ये अपने 1960 में, अपने पुराने ज़माने में, लेकिन बाद में इनकॉर्पोरेट करी गई। यहाँ पर ये इनकॉर्पोरेट करा इसने development of three aspects, physical, mental और स्पिरिचुअल, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे ग्रो हुई। लेकिन ये अभी काफ़ी ज़्यादा अब दिखाई नहीं देती है, ठीक है, पहले यहाँ पे दिखाई देती थी, अभी यहाँ पर दिखाई नहीं देती है। अब जो ये फाइट है इस आर्ट की डिवाइड करी गई है चार कैटेगरीज में, जिसका नेम दिया गया अकॉर्डिंग टू हिंदू गॉड्स, ठीक है, हिंदू गॉड्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे चार कैटेगरीज में जो है डिवाइड करा गया है। Actually particular kind of art form, जो ये फर्स्ट वन ये कहलाती है हमारी जम्बूवंती, ठीक है, यानी जो ये फाइट है हमारी अलग अलग चार पार्ट में बांटी गई है और अलग अलग हिंदू गॉड्स के नेम दिए गए हैं। पहला हमारा जम्बूवंती है, जिसका मतलब है फोर्सिंग द अपोनेंट, यहाँ पे दूसरे को फोर्स करना कि यहाँ पर क्या करे, वो लॉक करे, होल्ड करे, ठीक है, उसको फोर्स करना। सेकंड जो हमारा हनुमती, इसका मतलब है टेक्निकल सुपीरियरिटी दिखाना। उसके बाद जो थर्ड है हमारा भीमसेनी, फोकस करती है अपनी एक पूरी पूरी ताकत पे। और लास्ट वन क्या है हमारी जरसंधि, यहाँ पे ये सारे गॉड्स के नेम है, हिंदू गॉड्स के नेम है, इन्हीं के बेस पे जो है अलग अलग पार्ट्स, अलग अलग स्टेप्स डिवाइड करे गए हैं हमारा मुष्टि युद्ध में, जो कि ये कंसंट्रेट करता है लास्ट वाला लिम्ब और जॉइंट ब्रेकिंग, जॉइंट को यहाँ पर जोड़ वगैरह होगा उसको तोड़ने के लिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख लिया हमने। और हमने पूरी तरह से कवर कर लिया है अपना चैप्टर नंबर 21 मार्शल आर्ट्स, ठीक है। कुछ खास इतना इंपॉर्टेंट है नहीं ये चैप्टर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इतने क्वेश्चंस पूछे नहीं गए हैं। अभी आप देखोगे तो अभी तक जितने भी पास्ट में आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक ही बार क्वेश्चन पूछा गया है, वो भी 2014 में। और वो क्या क्वेश्चन था? With reference to India culture and tradition what is Kalaripayattu. Kalaripayattu क्या है, ठीक है। और चार पॉइंट्स दे रखे हैं, चार पॉइंट मैं आपकी अभी आपको बताता हूँ। फर्स्ट पॉइंट दिया है, ये एक एंशिएंट भक्ति कल्ट ऑफ शैविज्म है। बिल्कुल नहीं, शैविज्म का तो कहीं नाम और निशान नहीं है। उसके बाद सेकंड यहाँ पे एक ancient style bronze brass work है। यार ब्रॉन्ज ब्रास वर्क क्यों होगा यहाँ पे, ब्रॉन्ज ब्रास वर्क से क्या लेना देना, कहाँ से का तो इस्तेमाल ही नहीं करा गया है। थर्ड पॉइंट क्या है यहाँ पर कि एक एंशिएंट फॉर्म ऑफ डांस है, ड्रामा है, ट्रेडिशन है नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ मालाबार में। यहाँ पे ऐसा है क्या? और चौथा यहाँ पे ये पॉइंट दिया जा रहा है, एक एंशिएंट MARTIAL ART है जो कि living tradition in the some parts of South India. तो अभी आपको क्या लगता है आंसर क्या होना चाहिए इसका? अगर आपको लगता है मेरे आंसर बताने से पहले अगर आप नीचे कमेंट में बता सकते हो तो जल्दी से आप बता सकते हो, मतलब कि जल्दी से आप टाइप कर दो, यानी कि आंसर है हमारा लास्ट वाला पॉइंट, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है, बट चैप्टर है तो हमें कवर करना पड़ेगा, तो हमने कवर कर लिया है। वैसे आप यहाँ पे चीज़ों को जो मेन मेन चीज़ें हाईलाइट कर रखी हैं कि क्या क्या इस्तेमाल किया जाता था, ये चीज़ें याद रख सकते हो, ठीक है। इतना ज़्यादा कन्फ्यूजन पालने की ज़रूरत नहीं है, छोटे मोटे चैप्टर हैं, इन्हें आप ऐसे ही निपटा सकते हो, ठीक है, आधे आधे घंटे में। जैसे कि हमारा फर्स्ट हुआ, हमारा कलारीपयट्टू हुआ, ये कहाँ से ओरिजिन हुआ ये याद रख सकते हो, कौन से आर्म्स को इस्तेमाल करा जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखनी है कि आप जितने भी हमारे मार्शल आर्ट्स हैं कौन से वेपन इस्तेमाल करे जाते थे और यहाँ पर क्या-क्या स्टेप्स इस्तेमाल करे जाते थे, कब ये ओरिजिन हुआ, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ये तीन चीज़ें आप नोट डाउन करके चल लेना और ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट आराम से कर लोगे आप, कोई दिक्कत नहीं है और इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। नेक्स्ट जो चैप्टर रहने वाला है वो हमारा इंपॉर्टेंट रहने वाला है और वो होगा हमारा कल्चरल इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया। इसके हमारे दो पार्ट्स बनने हैं क्योंकि यहाँ पर एक काफ़ी लंबा चैप्टर है, जितने भी हमारी बॉडीज़ हैं, इंस्टीट्यूशनल बॉडीज़ हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे यहाँ पे क्या बॉडीज़ का क्या-क्या काम है। और काफ़ी लंबा चैप्टर है तो हमें इसमें टाइम लगने वाला है, दो दिन लगाएंगे आराम से इसे, अ, कर देंगे, ठीक है। या फिर हो सकता है कि एक चैप्टर हम काफ़ी सा-, एक लेक्चर में काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर लें, तो दूसरे लेक्चर में हम चैप्टर नंबर 23 को स्टार्ट करने के साथ साथ हम इसको भी ख़त्म करें। फिर हमारे अब एक दो चैप्टर रह गए, तीन चैप्टर रह गए, इसे हम तीन चार लेक्चर में, अ, हार्डली चार पाँच चार लेक्चर में यहाँ पे इसे ख़त्म कर देंगे और बुक आपकी निपट जाएगी। तो आप आराम से इन चीज़ों को देखिए, सीरीज़ को देखिए, नोट्स बनाइए और अच्छी तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन करिए। पूरी बुक का जितना भी कंटेंट है वो आपको यहाँ पे मिल गया है। पूरी कोशिश करिए कि आपको एक बेहतरीन कंटेंट दिया जाए, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं। और अभी तक यहाँ तक आए हो तो ज़रूर जो वीडियो है उसको लाइक करना, और शेयर करना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नए हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा यहाँ पर नीचे की साइड, तो सब्सक्राइब कर देना study ias को, क्योंकि study ias ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको जितनी भी आपकी यूपीएससी से रिलेटेड प्रिपरेशन के लिए नीड होती है वो आपको जो नीड है वो फुलफिल करेगा। The Hindu से लेकर सारी चीज़ आपको study ias पे मिल जाती हैं। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए बाय बाय।